जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, एक देवी शक्ति को शरीर में कैसे बुलाएं, दो देवी शक्ति से बात कैसे करें, तीन देवी शक्ति से काम कैसे कराएं, चार देवी शक्ति को प्रसन्न खुश कैसे करें। जी हाँ भक्तों, आज मैं आपको एक ही वीडियो में चार चीज़ों के बारे में बताने जा रही हूँ और यदि आप इन चार चीज़ों के बारे में अच्छे से जान लेते हैं तो आप देवी शक्ति को शरीर में भी बुला सकते हो, देवी शक्ति से बात भी कर सकते हो, देवी शक्ति से कोई भी काम अपना सिद्ध करा सकते हो और देवी शक्ति को आप खुश भी कर सकते हो अपनी पूजा पाठ से, मंत्र जाप से। तो आपको क्या करना है, वीडियो को देखना है लास्ट तक। लास्ट तक देखोगे तभी तो आपकी समझ में आएगा। और मैं बताने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो देखिए भक्तों, अधिकतर करके सभी भक्त मेरे पास कमेंट करते हैं और मेरे से इन्हीं चीज़ों के लिए पूछते रहते हैं। तो मैंने क्या सोचा कि उन लोगों को वीडियो में, मतलब एक ही वीडियो में चार चीज़ों के बारे में एक साथ बता दूं, जिससे कि उनको कमेंट करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और वो इन चीज़ों को अच्छी तरीके से जान लेंगे, उनको अच्छा ज्ञान मिल जाएगा कि शक्तियों को शरीर में कैसे बुलाया जाता है, कैसे बात की जाती है, कैसे उनसे काम कराए जाते हैं, कैसे शक्तियों को खुश किया जाता है। सब कुछ आपको वीडियो में मिलेगा। तो पहले नंबर पे हम बात करेंगे देवी शक्ति को शरीर में कैसे बुलाया जाता है। देखिए, देवी शक्ति को शरीर में बुलाने के कई तरीके होते हैं, ठीक है। गुरु बना के आप देवी शक्ति को बुला सकते हो, ठीक है, बिना गुरु के भी बुला सकते हो, लेकिन आपका गुरु होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि देवी शक्ति जब किसी पे बिना गुरु के आती है तो वो दो दोनों चीज़ों में कार्य करती है। अच्छे काम में भी करेगी, तुम्हारा साथ देगी, और बुरे काम भी होंगे आपके। तो इसीलिए गुरु बनाओगे तो सही दिशा में शक्ति चलेगी और आपके हमेशा सही काम ही करेगी, कभी गलत नहीं करेगी, ठीक है। तो इस बात पे आपको ज़्यादा ध्यान करना चाहिए। तो मैं आपको बताऊं, शक्ति को शरीर में बुलाने के लिए आपको अपने घर में प्रतिदिन पूजा पाठ करनी चाहिए और प्रतिदिन देवी शक्ति के मंत्र का जाप करना चाहिए। देवी शक्ति के जितना आप मंत्र का जाप करोगे उतनी ही शक्ति आपके शरीर में विराजमान होगी और पूरी तरीके से जिस दिन वो शरीर में आपके विराजमान हो जाएगी तो वह आपके शीश पे आके खेलने भी लगेगी। तो ये सबसे अच्छा तरीका है देवी शक्ति को शरीर में बुलाने का। अब दूसरे विषय में बात करेंगे, देवी शक्ति से बात कैसे करें।
देखिए, देवी शक्ति से बात कई तरीक़ों से की जाती है, लेकिन जब मान लीजिए आप अपने ऊपर देवी शक्ति की सवारी बुलाते हैं तो आप तो देवी से बात नहीं कर पाते, लेकिन जो आपके आसपास बैठा होता है, जैसे आपका कोई भी घर वाला, तो वो देवी शक्ति से बात कर लेता है। तो ऐसे ही देवी शक्ति से बात करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो देवी का हाथ पकड़ के, जैसे किसी के शीश पे देवी शक्ति खेल रही है ना, तो सीधा हाथ पकड़ के उसे पहले बचन में लो। बचन में कैसे लेना है? बचन में लेना है आपको दुहाई दे के, कसम दे के, जैसे भगवान शिव की, भैरव बाबा की, गोरखनाथ की, मचंद्रनाथ की, ये सब आपको दुहाई देनी है और उसे बचन में लेना है। दुहाई दोगे तो वो अपने आप बचन में आएगी। बचन में आएगी तो भाई हमेशा आपको सच्ची ही बताएगी, कभी झूठ नहीं बोल सकती। तो ये देवी शक्ति से बात आपको इसी तरीके से करनी चाहिए जैसे मैंने अभी आपको बताई। अब बात करेंगे तीसरे विषय में, देवी शक्ति से काम कैसे कराएं। देखिए, देवी शक्ति से काम कराने के लिए आप लोग क्या करते हैं, सबसे पहले या तो अरदास लगा देंगे, अर्जी लगा देंगे, बस सोचेंगे कि हमारा काम हो गया, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अगर आपका कोई एक काम है, मान लीजिए दस काम है, लेकिन फ़िलहाल आपको एक ही कराना पड़ेगा, तो उसके लिए क्या करना, सबसे पहले देवी को आपको एक पौवा शराब का, पाँच मेल की मिठाई, नींबू, जायफल, लौंग, बतासे, ये सब चीज़ें लगा के पहले देवी शक्ति को भेजो काम के लिए कि माता जा, मेरा ये काम सिद्ध करके आ। ठीक है, जो भी काम आप कराना चाहोगे उसके लिए पहले आपको माता को भोग देना पड़ेगा, तभी माता आगे चलेगी। जब तक आप उसे भोग नहीं दोगे तब तक वो नहीं चल सकती। ऐसे जैसे कि घोड़ा होता है, हम उसे खाना देंगे तभी तो वो हमें आगे लेके जाएगा, और हम उसे खाना नहीं देंगे तो वो बिना खाने के कैसे चल लेगा, नहीं चल सकता। सेम यही तरीका है कि जब देवी देवता को खाना खिलाओगे तभी वो आपके काम करेंगे। जब आप उन्हें खाना ही नहीं खिलाओगे तो खाली पेट वो आपके काम कैसे करेंगे, नहीं कर सकते। तो आपको यही करना चाहिए, जब कोई काम कराना हो सबसे पहले उनको भोग दो और उनको काम के लिए भेजो, और आप जब अपना काम आपका हो जाए उसके बाद आप बड़ा भोग दो। अब चौथे विषय में बात करेंगे देवी शक्ति को कैसे खुश करें। देवी शक्ति को खुश करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका, प्रतिदिन पूजा पाठ अपने घर में करें, जोत जगाएं माता की और कपूर के ऊपर लौंग बतासे का भोग लगाएं। दूसरा तरीका, आपके आसपास के एरिया में माता का मंदिर हो, वहाँ जाओ शनिवार के दिन, मंगलवार के दिन माता को नींबू की माला ज़रूर चढ़ाओ जाके। अगर देवी शक्ति को खुश करना चाहते हो ना, नींबू की माला माता को ज़रूर अर्पण करो शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन। तो ये दो तरीके हैं देवी शक्ति को खुश करने के। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अगर कुछ पूछना है नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आप लोगों का परिवार। जय माँ काली, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।